दोस्तों, आज Shiba Inu को लेकर हम एक ऐसे दोहराए पर खड़े हैं जहां पर Shiba Inu को लेकर हमारे मन में काफ़ी उठापटक चल रही होगी। जबकि बिटकॉइन यहां पर एक लेवल की तरफ बढ़ रहा था, लेकिन अभी 24 घंटे में देखें तो वो भी यहां पर नीचे गिर गया है। 24 घंटे में 3 से 4% तक बिटकॉइन यहां पर नीचे गिरा है, चौरानवे हज़ार पर आ चुका है डॉलर में। तो ऐसे में सवाल यही है कि यार क्या हुआ Shiba Inu रे Shiba Inu का, और क्या हुआ बुल सीजन का, और क्या हुआ एक बड़ी रैली का, और क्या हुआ अल्ट सीजन का। देखिए यहाँ पर सभी के ऊपर इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, लेकिन खासकर फोकस जो रहेगा वो Shiba Inu को लेकर रहेगा, क्योंकि Shiba Inu में यहाँ पर जो ब्रेकआउट है वो सिक्योर यहाँ पर कहा जा रहा है कि सुरक्षित है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, और आगे क्या होगा इसको लेकर Shiba Inu में यहाँ पर बातें कही गई है। तो आइए सब चीज़ों को समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, बिटकॉइन जब यहाँ पर टूटा है तो इसके पीछे रीज़न क्या है, सिंपल सा बात है। एक हफ्ते से मतलब लगभग 5 दिन से 21 तारीख से ही देख लो, 21 नवंबर से लेके जो था 25 नवंबर हो चुका था, लेकिन मार्केट 1 लाख को पार नहीं कर पा रहा था। हमेशा यहाँ पर मैंने हमेशा बताया है कि एक टारगेट हिट होते हैं, सबके लगे रहते हैं। 1 लाख वैसे भी मनोवैज्ञानिक तौर पर बड़ा नंबर है और इस नंबर पर सबको पता है कि मार्केट क्रैश होगा ही होगा, तो ऑब्वियसली सब लोग अपना हिट लगा के बैठे रहते हैं एग्जिट लेने के लिए, और वही हुआ। अब यहाँ पर इसी लेवल पर इसलिए भी घूम रहा था कि जिनको जिन्होंने एग्जिट लिया वो एंट्री नहीं ले रहे थे। यहाँ पर ज़रूर एक बार एंट्री ली थी, लेकिन फिर से वहीं पर जाके एग्जिट लेना चालू कर दिया। अब जाके मार्केट को क्रैश करवाया है और अब जाके ये एंट्री लेंगे। देखिए पाँच छः हज़ार डॉलर का फ़ायदा हो गया। अगर सोचिए व्हील्स ने अरबों रुपए लगाए हैं, जैसे कि लगाते हैं, मैंने बता ही दिया है, हर वीडियो में बताता हूँ। अब अरबों रुपए पर अगर 5% 4% का प्रॉफिट निकल रहा है तो आप समझ सकते हैं करोड़ों रुपए कमा लिए उन्होंने इतने से झटके में 4 दिन के अंदर अंदर। तो यही चीज़ों को खेल रहता है जिनको समझना चाहिए। तो यहाँ पर घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बिटकॉइन यहाँ पर रिकवरी करेगा और जिस टाइप से संकेत बड़े मिल रहे हैं, मैंने कई वीडियो में बताया है कि ट्रिलियंस ऑफ डॉलर बिटकॉइन में इन्वेस्ट हो रहा है, 40,000 बिटकॉइन एक व्हील खरीद लेती है एक झटके में। तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, बिटकॉइन एक अभी एक दो दिन में ही वापस 1 लाख को पार करेगा और अब संभावना है कि गिरा है मार्केट तो अब ऊपर निकल जाएगा 1 लाख से। खैर हमारा जो मेन मकसद है Shiba Inu को लेकर है। Shiba Inu में जो चीज़ें चल रही है उठापटक वो क्या है, देखो एक चीज़ आपको समझना पड़ेगी। यहाँ पर अगर आप Shiba Inu को देखो तो Shiba Inu पूरे 7 दिन से एक ही लेवल पर घूम रहा है। मार्केट भले ही गिरा पड़ा जो भी हुआ, लेकिन Shiba Inu गिरा नहीं है। मतलब अगर आप देखो जो 24 और 25 का लेवल है जिस पर अभी वर्तमान में है, ये एक बड़ा सपोर्ट का काम कर रहा है Shiba Inu के लिए।
ठीक है, बड़ा सपोर्ट का काम कर रहा है। एक टाइम तेईस सपोर्ट का काम कर रहा था, अब यहाँ पर चौबीस और पच्चीस सपोर्ट का काम कर रहा है। काफ़ी दिनों से अगर हम देखें तो यहीं से देख लो, भले लगभग अक्टूबर से ही एक ही लेवल के ऊपर मार्केट जो है फिर रहा है, घूम रहा है, और यहाँ पर अभी भी उसी लेवल के आसपास घूम रहा है, यानी कि स्पष्ट संकेत है मार्केट में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना रहा है Shiba Inu. तो इसीलिए यहाँ पर ब्रेकआउट सुरक्षित होने की बात कही जा रही है। अगर आप देखें Shiba Inu ब्रेक ब्रेक सुरक्षित, यहाँ पर अगर हम समझें तो बताया गया है कि इन्वेस्टरों में आशावाद की भावना Shiba Inu के हाल ही में अपने समेकन चरण से सफलतापूर्वक बाहर निकली है और जगी भी है, और आंदोलन से एक मूल्य तेजी नहीं आई है जो संभावित कहा जा रहा था। बाकी कहा गया है कि रैली यहाँ पर रुकी हुई है। बाजार की गतिशीलता और ऑन चेन डेटा की जांच करने से पहचान होती है कि कुछ मदद यहाँ पर जरूर मिल रही है। बताया गया है आगे कि Shiba Inu में बाजार गतिविधि के हिसाब से जो महत्वपूर्ण ट्रांजैक्शन है उनकी जो मात्रा है वो कमी हुई है और यहाँ पर गतिविधि भी थोड़ी नीचे गई है। पिछले शिखरों की तुलना में जो लेन देन था उनकी मात्रा में यहाँ पर जो है बड़ी मात्रा में जो है कमी आई थी, जिसके बारे में मैंने यहाँ पर बताया था विषय। और ट्रांजैक्शन की संख्या में वृद्धि जरूर हुई है, लेकिन बड़ी मात्रा के जो बड़े ट्रांजैक्शन थे उनकी मात्रा में वृद्धि हुई है, लेकिन छोटे ट्रांजैक्शन यहाँ पर कम हुए हैं। और बताया गया है कि बुल रन के दौरान बहुत नीचे दर्शाया गया है क्योंकि व्हील्स की कीमतों को बढ़ाने में इतनी सक्रिय नहीं है, तो Shiba Inu उसी का नुकसान यहाँ पर झेल रहा है, क्योंकि अभी Shiba Inu के ऊपर किसी का ध्यान नहीं है। क्यों ध्यान नहीं है, मैं आगे रीज़न बताऊंगा इसमें। यहाँ पर बताया गया है कि Shiba रखने वाले अधिकांश पते पैसे में तो है, लेकिन संभव है कि उच्च मूल्य धारक जो इन्वेस्टर है वो शेष बड़ा समूह इस रैली के दौरान अपनी होल्डिंग बेच भी रहा है, जिससे बाजार में बेचने का दबाव Shiba Inu में जरूर यहाँ पर जो है देखने को मिला है। ठीक है, और बाजार की सामान्य गतिविधि के हिसाब से Shiba Inu के खराब प्रदर्शन के लिए जिम्मेदार ये भी हो सकते हैं, जिसके पीछे रीज़न बताया गया है। अच्छा, यहाँ पर एक बड़ी चीज़ आप समझो, देखो Shiba Inu के नहीं बढ़ने के पीछे एक रीज़न मैं बताऊं, एक रीज़न और कौन सा है। यहाँ पर देखो, अभी आप देखो तो XRP से किसी को उम्मीद थी कि ये एक डॉलर पहुंच जाएगा एक झटके में? आज से अगर हम देखें इस नवंबर को छोड़ दे तो XRP से किसी को उम्मीद थी, बट हुआ। डोजकॉइन से किसी को उम्मीद थी, लेकिन नवंबर में रंग दिखाया। कार्डानो ने रंग दिखाया नवंबर में। एवलांचे और भी कई कोइन है जिन्होंने यार उम्मीद नहीं थी उसके मुताबिक उससे ज़्यादा बना के दिया है पैसा। भैया क्यों? क्योंकि जो पैसा Shiba Inu जैसे कोइन के लिए था वो पैसा सीधे मुड़ गया XRP, dogecoin, Cardano जैसे कोइन खरीदने में। अब आप समझ सकते हैं कि कार्डानो, डोजकॉइन, XRP पैसा कहाँ से लाए हैं, ये इनका ही है ना।
इन्वेस्टरों का ही है ना, और वही पैसा जब अगर Shiba Inu जैसे कॉइन में आता तो ऑब्वियसली Shiba Inu बढ़ता। अब यहाँ पर ये हो रहा है कि ये लोग क्या कर रहे हैं कि अभी Shiba Inu पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि Shiba Inu ख़त्म हो गया है। आप सोचिए कि एक लेवल पर जाने के बाद XRP ने, जैसे पिछले बुल रन में XRP ने 2000% का रिटर्न दिया था, कार्डानो ने भी कुछ 1000 2000 का रिटर्न दिया था। अब उम्मीद करो कि इस बुल रन में भी इतना ही देगा ना, इससे ज़्यादा तो उम्मीद नहीं है कि इससे ज़्यादा देगा, इससे कम जरूर दे सकता है जहाँ तक मेरा अनुभव कहता है। हालांकि मार्केट है, ज़्यादा भी दे सकता है, वो अलग विषय है। तो यही पैसा अगर जब निकलेगा, क्योंकि अभी लार्ज कैप बढ़ रहे हैं, तो लार्ज कैप बिटकॉइन से जब पैसा निकलेगा वो अल्ट सीजन में जाएगा और Shiba जैसे कॉइन में आ गया, आप समझो कितना Shiba Inu बढ़ेगा। इसीलिए तो यहाँ पर कोई भी रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं है। आप सोचो 7 दिन में Shiba Inu मात्र 0.13% गिरा है, 7 दिन में। बड़ा नहीं है तो गिरा भी तो नहीं है, ये चीज़ भी तो समझो। बड़ी चीज़ें, बड़े संकेत है। अब मैं कोई आपको दिलासा नहीं दे रहा हूं, लेकिन ये संकेत है जो बताते हैं, क्योंकि मैं चाहता तो मेरी भी होल्डिंग में कम कर सकता था Shiba में, पर उम्मीद है। हालांकि कोई पूरा पैसा तो मैंने Shiba में लगा नहीं रखा है तो मुझे टेंशन हो कि यार दूसरा कॉइन खरीदूं। मैंने सभी कॉइन में इन्वेस्ट कर रखा है, और जैसा आपको भी मैंने सजेस्ट किया कि अकेला Shiba में पूरा पैसा मत लगाना, 4 5 6 मीम कॉइन लेके रखना। तो मेरा ये है कि Shiba नहीं बढ़ा तो उसका भाई बढ़ जाएगा, पेपे, पेपे नहीं बढ़ा तो बोंक बढ़ जाएगा, कोई तो बढ़ेगा, डोज कॉइन तो बढ़ेगा, अभी बढ़ रहा है जैसे ऐसे। तो उम्मीद है, टेंशन नहीं है मुझे। तो ऐसा ही आप भी रखो। और यहाँ पर Shiba Inu से उम्मीद, जैसे इन्होंने भी यहाँ पर कहा है कि अगर आप देखो बिटकॉइन, इथेरियम, XRP उन संपत्तियों में से है जो सुर्खियां बटोर रही है। अब इन्वेस्टरों की दिलचस्पी आकर्षित भी हो रही है इसमें, और Shiba जैसे अल्ट कॉइन चमकने का अवसर कम मिल पा रहा है इनको। यहाँ पर भी वही चीज़ें बताई गई है। तो ये Shiba Inu के साथ हो रहा है अभी, क्योंकि चमकने का अवसर नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि उच्च कैप जो परिसंपत्तियां में परिसंपत्तियां है वो वर्तमान में ज़्यादा पैसा का अपनी तरफ फ्लो करवा रही है और उनकी तरफ ज़्यादा पैसा इनफ्लो हो रहा है, उस वजह से बाजार में इनकी रुचि कम देखी जा रही है और ये XRP जैसे कॉइन, कार्डानो जैसे कॉइन बड़ी रुचि पैदा करवा रहे हैं। अब डोज कॉइन में एक फोमो क्रिएट हुआ, उसकी वजह से मार्केट बड़ा पंप दिखा गया। XRP, Cardano तो वैसे ही यार लार्ज कैप की वजह से बढ़ गए, जिनसे उम्मीद नहीं थी वो हो जाता है कभी-कभी ऐसा कुछ। तो ये चीज़ें यहाँ पर चल रही है। अब बताया गया है कि Shiba Inu में जो रैली है वो कब होगी। देखिए Shiba Inu में रैली तब तक नहीं आएगी जब तक कि जो मैं पाथ टू अल्ट सीजन बताता हूँ ना, जो रास्ता फेस 1, फेस 2, फेस 3, उसके अकॉर्डिंग जब तक बिटकॉइन एक लेवल तक नहीं जाएगा तब तक पैसा अल्ट कॉइन में आएगा नहीं। बिटकॉइन, लार्ज कैप, इथेरियम का पैसा ही निकलकर अल्ट कॉइन में आएगा, तभी जाके Shiba यहाँ से बढ़ना स्टार्ट होगा।
आप ये समझ लो। और ये कब होगा सर? ये होगा जब बिटकॉइन लाइक एक लाख बीस हज़ार डॉलर के आसपास पहुंच जाएगा ना, तब जाके अल्ट सीजन स्टार्ट होगा। क्योंकि बिटकॉइन ने फरवरी में भी यही दिखाया था, बढ़ तो वो अक्टूबर से रहा था, बट वो अक्टूबर से बड़ी रैली में तब्दील नहीं हुआ। वो रैली कब आई? जब जनवरी आ गई, तब अल्ट कॉइन में बाहर आई। तो यही चीज़ें अब भी नज़र आ रही है। तो धैर्य रखें, पेशेंट रखिए, सब कुछ होगा, जो आप चाहते वही होगा और बड़ा प्रॉफिट आप बनाओगे। करोड़पति तक का पैसा आप इस बुल सीजन में मेरे हिसाब से कमा सकते हैं। हालांकि कोई पर्सनल एडवाइस, ये फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, पर्सनल एडवाइस है। आप अपने हिसाब से रिसर्च करें, उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट करें। ठीक है, मिलते हैं नई वीडियो में। नमस्कार। जो भी अपडेट है आप देते, मैं देता रहूँगा। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए हम मेहनत करते हैं, आप लोगों के लिए वीडियो लाते हैं। चैनल सब्सक्राइब कर लिया करो यार, और वीडियो लाइक कर दिया करो। एक लाइक करने में कुछ नहीं जाता, हमें एक मोटिवेशन मिलता है। कमेंट्स में ज़रूर करना। नमस्कार।